मॉरीशस की राजधानी पोर्ट लुई में ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आगाज पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने के बाद हुआ। इस कार्यक्रम में भारत की विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के अलावा मॉरीशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार भी मौजूद थे। सम्मेलन का आगाज करने के पहले सभी ने मौन रखकर अटल जी को श्रद्धांजलि दी। सम्मेलन के आयोजन समिति के एक सदस्य ने बताया कि सम्मेलन का मुख्य विषय हिंदी विश्व और भारतीय संस्कृति है। इसमें भाग लेने के लिए भारत से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री किरण रिजिजू, मानव संसाधन राज्य मंत्री सत्यपाल सिंह शुक्रवार को भारतीय प्रतिनिधिमंडल के साथ विशेष विमान से पहुंच चुके हैं। भारतीय प्रतिनिधिमंडल के अलावा 38 देशों के प्रतिभागी भी सम्मेलन में भाग लेने के लिए पोर्ट लुई पहुंच चुके हैं। इसके पहले उन्नीस सौ छिहत्तर और उन्नीस सौ तिरानवे में पोर्ट लुई में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया जा चुका है। ये तीसरा मौका है जब ये सम्मेलन पोर्ट लुई में हो रहा है। सम्मेलन का आयोजन स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र में हो रहा है। इसको गोस्वामी तुलसीदास नगर का नाम दिया गया है। आयोजन स्थल के मुख्य सभागार और समांतर सत्र के कक्षों का नाम भारत और मॉरीशस के मुख्य साहित्यकारों के नाम पर रखे गए हैं। हाल ही में दिवंगत हुए साहित्यकार अभिमन्यु अनंत, गोपालदास नीरज के अलावा भानुमति नागदान और सुरोज प्रसाद मंगत भगत जैसे हिंदी सेवियों के नाम शामिल हैं। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, पंडित नरेंद्र देव वेदलांकर के नामों को भी प्रमुखता दी गई है। अटल जी को श्रद्धांजलि देने के बाद एक विशेष सत्र होगा भोपाल से मॉरिशस तक, जिसमें भोपाल में आयोजित दसवें विश्व हिंदी सम्मेलन की अनुशंसाओं पर रिपोर्ट प्रस्तुत की जाएगी। तीन दिनों तक चलने वाले सम्मेलन में भाषा और लोक संस्कृति के संबंध, हिंदी शिक्षण में भारतीय संस्कृति, हिंदी साहित्य में सांस्कृतिक चिंतन जैसे विषयों पर मंथन होगा। सम्मेलन के आखिरी दिन हिंदी सेवियों को सम्मानित भी किया जाएगा।
For more information, log on to www.glibs.in.